हेलो बच्छो कैसे हो आज की इस वीडिो लेक्ट्चर में बहुत मजाने वाला है क्यूंकि मैंने 11 और 12 की insanity की जितनी भी reduction reaction है सब का analysis क्या और वो सारे की सारी reduction reaction को मैं इस वीडियो लेक्ट्चर में करने जा रहा हूँ explain वो भी मेरे simple trick से तो देखो जैसे खाने में अगर अचार मिल जाए तो खाने का स्वाद बढ़ जाता है वैसे ही औरगेनिक केमस्टी में अगर आपको रफी सर का ट्रिक मिल जाए तो आपको औरगेनिक का मज़ा आएगा तो अगर ये पूरा वीडियो लेक्चर देखने के बाद अगर आपको मेरा परियास अच्छा लगे तो आप रखिये अन अपना नोटिफिकेशन ताकि रफी सर को मिलता रहे मोटिवेशन तो चलिए हमें स्टार्ट करते हैं तो ध्यान से देखो आपको कोई कन्फिजन न रहे उसके लिए हमने बहुत ही और्गेनाईज वे में वर्क किया है वो क्या है कि मैं एक तरफ फंक्शनल गुरूप ले रहा हूँ कि पूरी इंसियाटी की रिड़क्शन रियक्शन में किस-किस फंक्शनल गुरूप पे कौन-कौन सा रिड्यूसिंग एजेंट यूज किया गया है मेरी बास समझ माई कौन-कौन से फंक्शनल गुरूप में कौन-कौन सा रिड्यूसिंग एजेंट यूज किया गया है उसको हमने किलरली लिखा है एक तरफ में फंक्शनल गुरूप एक-एक functional group को मैंने पकरा और उसका analysis किया तो इधर functional group लिखा, इधर कौन-कौन से reducing agent उसके यूज किये गए क्या product मिलेगा और फिर उसका explanation भी देने जा रहा हूँ कि आपको इसमें क्या-क्या point ध्यान रखना है तो सबसे पहला हमें start करते हैं number one, alkyl halide क्या? alkyl halide तो alkyl halide पे दो reducing agent अभी तक यूज किये गए NCRT में एक lithium aluminum hydride जिसको short form में हम क्या बोला सकते हैं? LA, और दूसरा zinc in presence of dilute acid ZN HCl या इसको और कैसे लिख के दे सकता है? ZN slash H+, ऐसे भी दे सकता है that means zinc in presence of acidic medium होना चाहिए तो ये दो reducing agent alkyl halide पे यूज किया है अब देखो इन दोनों में किसी को अगर कुछ नहीं भी मालूम है तो वो simple अपने logical thinking से इस question को कर सकता है अगर carbon के साथ halogen लगा हुआ है तो lithium तो इसके साथ हाँ गया नहीं, carbon के साथ organic compound पर नहीं राइट तो metal इसके साथ attach करने का कोई मतलब नहीं बनता है halmonium को attach करने का मतलब नहीं बनता है वैसे भी क्यों नहीं बनता है क्योंकि इन दोनों में electron negativity में halogen की electron negativity जाद है तो इस पे minus आगा तो इस पे plus lithium plus है halmonium plus है, ripple हो जाएगे तो आएगा कौन hydrogen तो एक्स हटा के क्या करता है halogen, that means यह one of the method of preparation of क्या हो गया, alkane भी हो गया similarly यहाँ पे भी ZN तो यहाँ पे X की जगा आएगा नहीं CL तो आएगा नहीं कि और रड़ी halogen है तो आएगा कौन है, तो simple logical thinking से भी हम इस question को अर सकते है तो जब भी alkyl halide in presence of la, या in presence of zinc and acidic medium देखे, तो आपको क्या बनाना है, alkane, that means जहाँ पे भी X लगा हुआ है, जिस कारवन पे, उस कारवन से X हटा करके H लगा देना, funda clear हो गया, explanation जैसे यहाँ पे ध्यान से देखो यह CL लगा हो सकता है, BR लगा हो सकता है, या iodine, कोई भी halogen हो सकते हैं, fluorine generally नहीं लेते हैं, तो लाह जो है वो बहुत ही strong reducing agent है, इसलिए यह जो reaction होती है यह via SN2 होती है, और यह 1 degree alkyl halide है, तो बहुत ही perfect condition है SN2 होने के लिए, तो आपको क्या करना है, यह carbon और halogen के, बीच जो bond बना है इसको हटा करके हाँ पर hydrogen बना है तो बाकी को वैसी रहने देना है, तो यह 3 carbon और यहाँ पर कौन आ चुका hydrogen, that means simple यह propane बन गया, bond line notation से, right, similarly अगर 2 degree हो, तो भी आपको last से वही कराना है यह carbon और halogen के बीच का bond हटा करके हाट्रोजन, तो यह 4 और यह तो simple आपका क्या बन गया यह normal butane, इलकेन बन गया, right, similarly zinc in presence of acidic medium हो, तो again carbon और halogen के बीच का bond हटा करके, आपको hydrogen तो 1, 2, 3, 4 है तो यह भी simple आपका क्या बन जाएगा butane, यह hydrogen इसलिए देखा रहा हूँ कि यह सब hydrogen आपका इन से आ रहा है, इसलिए मैं दिखाया हूँ, तो simple आपका alkene बन जाएगा, तो clear हो गया कि alkyl halide पे 2 reducing agent पूरी NCRT में यूज है, एक LAH और एक ZNHCL तो generally LAH कहा कहा पे यूज हो सकता है, 1 degree, 2 degree पे, 3 degree पे यूज नहीं करना है, क्योंकि वहाँ पे alkyne बनता है, तो 1 degree, 2 degree SN2 में किने जम होता है, और आपको alkyne मिलागा, वैसे ही ZNHCL, अगर होगा, तो आपको alkyne मिल जाएगा, तो चलिए अब हम दूसरे functional group के बारे में बात करते हैं, तो functional group number 2, that is ROH, आइदर alcohol या phenol, तो उस पे कौन-कौन स reducing agent यूज कियेगे हैं, एक तो zinc, NCRT में और एक red phosphorus and HI, ये दो मैंने देखा, ओके, तो अगर phenol की reaction, ये आपको होगा phenol, phenol की reaction, अगर आप zinc dust से कराओगे, that means, zinc को powder form में ले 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 हैं, तो ये क्या करेगा, oxygen को खीच लेगा, right, तो oxygen खीचते ही आपको क्या मिलने बाला है, benzeen, जिसको मैं प्यार से बोलूँगा, benzee, तो एक तरह से आपको aromatic hydrocarbon मिल गया, तो यहां से भी हमें क्या मिल रहा है, hydrocarbon ही मिल रहा है, similarly, alcohol पे red phosphorus and HI की reaction अगर कराएंगे, alcohol पे red phosphorus और HI की reaction कराएंगे, तो कुछ नहीं करना आपको, यह carbon और oxygen के बीज का bond break कर देना, और इसको भी हेच देना, और इसको भी हेच देना है, वैसे, इसका मैंने पूरा trick आपको अपने reducing वाले में दे रखाऊं, तो आपको क्या मिल जागा ध्यान से देखो, simple आपको normal butane मिल जाएगा, तो बात समझना आगई, alcohol and phenol पे कौन-कौन यूच गया गया है, phenol पे zinc को यूच क्या गया है, तो आपको benzene मिलेगा, और alcohol पे red phosphorus अगर HI को यूच करेंगे, तो आपको क्या करना है, carbon oxygen के बीच का bond break कर देना और दोनों को HHS देना है, right, by product में आपको क्या मिल जागा, आप देख सकतो water, तो वो तो बात की बात है, हमें major product या organic product से मतलब होता है, तो चलिए अब हम बात करते हैं, तीसरे functional group, that is aldehyde, या अगर ketone होगा तो, तो aldehyde या ketone पे ये 5 reducing agent हमने देखें हैं, NCRT में use होते हुए, एक H2 in presence of nickel, या platinum, या palladium, right, दूसरा lithium aluminum hydride, तीसरा sodium borohydride, चौथा ZN, HG, HCR, that is clemencion reduction, और पाँचमा NH2, NH2OH- that is wolf-kishner reduction, तो वैसे तो मैं ये सारे का trick आपको दे रखा हूँ, reducing वाले में, but we are discussing here, कि सारे reduction को एक जगा पे, इसके लिए मैं फिर से इसको ले रहा हूँ, तो ध्यान से देखो, आपको क्या करना है, तो 1, 2, 3 अगर आपने reducing agent यूज़ किया, either aldehyde या ketone तो आपको क्या करना, very simple, इन तीनों में, 1, 2, 3 से लिए मैं लिखा, इन तीनों में क्या करना आपको, ये pi bond को break कर देना है, ये pi bond को break कर देना है, जो c और oxygen के बीच है, और इसको 1 h देना है, और इसको भी 1 h देना है, दोनों को equal h देना है, तो द्यान से देखो क्या product मिल जाएगा आराम से देखो CH3 CH2 इस कारण पर क्या होगा द्यान से देखो एक हैज था एक और हैज उसको मिला और अधर oxygen है तो इधर oxygen उसके साथ हैज 2H हो गया इधर हैज इधर हैज तो आपको क्या हो गया 1 degree alcohol मिल गया आप कहा सकतो कि इस case में आ होगा तो आपको क्या करना है यह वाले पाइवां को बिरेद करना है इसको भी है और इसको भी है तो आप ध्यान से देखो तो क्या हुआ CH3 राइट C इस पे OH हो गया इसके पास 1H आया और CH3 तो आपको क्या मिल गया है 2 degree alcohol तो this is one of the method of preparation of alcohol में भी आ जागा तो aldehyde लेंगे तो 1 degree, ketone लेंगे तो 2 degree आइधर आप H2 in presence of nickel platinum, palladium लो या lithium aluminum hard drive लो या sodium borohid अब अगर last 2 जो है 4, 5 राइट तो इसको clevention reduction में बोलता हूँ और इसको wolf kishner तो यह अगर aldehyde पर हमने use किया तो इस case में क्या करना आपको यह पूरा ही गाइब कर देना है यह दोनों sigma और pi दोनों गाइब कर देना है और क्या देना है HH तो यह bond break किया अगर तो इसकी और दो bond break हुआ है तो आपको 2H मिल जाएंगे तो that means आपको क्या मिलने वाला है यहाँ पर simple alkane मिल रहा है इलकेन बनाने का ही एक method हो गया similarly अगर ketone पर करेंगे तो वही सेम बात यह दोनों bond को break कर दो दो bond break किया तो इसको 2 hydrogen मिल जाएंगे और oxygen को भी आपको 2 hydrogen देना जो water form है बाहर चला जाएगा तो product आपको क्या मिल जाएगा CH3 CH2 CH3 again आपको क्या मिल गया एलकेन तो very clear होना चाहिए आपको कि aldehyde या ketone में यह सब reducing agent यूज हो है यह first 3 वाले से alcohol मिलता है और last वाले से एलकेन मिलता है आपके सामने हैं बिलकुल ध्यान से देखिए now next functional group is carboxylic acid तो carboxylic acid पे ला lithium aluminium hydride यूज किया गया है B2-H6 यूज किया गया है और sodium borohydride के बने बताया गया है कि यह reaction नहीं करेगा इसलिए मैंने cross किया है कि sodium borohydride carboxylic acid को easily reduce नहीं करता है बट lithium aluminium amodride और B2-H6 कर सकता और कैसा reaction होगा या क्या product बनेगा वो यहां में समझा रहा हूँ कि जैसे मैंने यहां पे carboxylic acid लिया तो अगर आप लाह यूज करो या B2-H6 दोनों में same product मिलेंगे आपको क्या करना है पहले यह sigma bond को break करना है carbon और oxygen वाला sigma bond को break करना है और इसको भी H देना है और इसको भी H क्योंकि reducing होड़ा राइट तो first step में क्या बना ध्यान से देखो CH3 CH2 C double bond OH हेच पहले यहां तक बन क्या जाएगा फिर further आपको क्या करना है अब यह जो sigma और πाई दोनों बन रखा है तो उसमें से πाई को break कर देना और इसको हेच और इसको भी हेच देना है तो आपको क्या मिल गया दियान से देखो CH3 CH2 इस कारण पे दो हेच हो गए और एक OH तो आड या B2A6 देगा अगर करवाख़ेजलीं केसीड है तो पहले कारवान ऑक्सरिंड का single bond प्रेक करके हेच हेच दो फिर उसके बाद कारवान ऑक्सरिंड का पाई बॉन ही सिरिफ बिरेक करो दो बन बना हुआ है तो पाई बॉन परेक करो और हेच हेच दो आपको अलकोहल म hydride राइट इसको इस टैप से भी लिख सकता है या डाइवल हेच करके भी लिख सकता है और B2 हेचिक से यह अगें रियक्शन नहीं होती है तो एक पॉइंट के लिख राइचे कि B2 हेचिक से एस्टर को रिड्यूस नहीं कर सकता है और यह दोनों करता है और कैसे करेंगे तो द्यान से देखो वेरी सिंपल जब हेच टू पी डी आप यूज करेंगे तो आपको क्या करना है यह वाला पहले बॉन्ड को हटा देना है और इसको हेच और इसको भी हेच देना है तो द्यान से देखो क्या हुआ है और फिर फर्दर आपको यह करना है क्या इसमें का स्रीफ और स्रीफ कौन सा बॉन्ड करना है आपको पाई और इसको भी हेच देना और इसको भी हेच तो क्या मिलेगा दियान से देखो CH3 CH2 OH वन डिग्री अलकॉहल मिल जाएगा तो अगर अपने हेच टू इन प्रेजन सब पीटी यूज के एस्टर पे ता आपको वन डिग्री अलकॉहल मिल जाएगा बट अगर एस्टर पे अगर आपने डाई आइसो ब्यूटाइल एल्मोनियम हाइड्राइड डाइबल हेच करके भी लिग्देगा तो यहाँ पे इसका हेच आपको यह बॉन्ड बिरेक करके यहाँ पे हेच और यहाँ पे हेच बस इतने पे रियक्शन को छोड़ देना है क जबकि अगर अल्डियाइड पे रोकना है तो आप डाइवल हेच यूज कर सकते हो क्योंकि यह एक माइल्ड रिड्यूसिंग एजेंट है माइल्ड रिड्यूसिंग एजेंट क्यों हुआ उसके पीछे भी लॉजिक है आईसो ब्यूटाइल दो बल्की गूरूप है और एल इस एसीड हेलाइड अगर एसीड हेलाइड पे देखा जाए तो हेच टू पीडी इन प्रिजन्स ऑफ बैरियम सल्फेट यह यूज क्या गया है राइट बीटू हेसिक्स के वारे में इन्फॉर्मेशन है कि बीटू हेसिक्स इससे रियक्ट नहीं करता है बट यह कर लुएस सिंहान ए और इन दोनों में फोरव सा डिफेरेंस है दिया से देखो यहां पर हेच्टू पीडी इन प्रिजन्स ऑफ बैरियम सल्फेट यहां पर इसको जिसको प्लीज़कि 빠ष्द के पाव텐र से कवर कर दिया जिसको पर से उसकी रियाक्टिविटी गया तो ये reaction में सिर्फ आपको क्या करना है carbon और halogen के बीज का bond break करना और इसको H, इसको H देना है तो that means आपको aldehyde पे ये reaction को रोख देना है आपको ये reaction aldehyde पे रोख देना है इस reducing agent का नाम है rogen mund reduction तो name भी द्यान में रखना है now B2 H6 लिए तो कोई reaction नहीं होगी ये information है और अगर आपने barium sulfate नहीं लिया शरिफ H2 PD लिया तो क्या होगा पहले ये bond को break करना है और break करके इसको H और H दिया तो आपको क्या मिला CH3 C double bond OH और ये reaction यहीं पे नहीं रुकेंगी फिर इसका pi bond को break करके इसको H इसको H तो आपको क्या मिल जाएगा एक्चुली में अल्कोहल मिल जाएगा आपको वन डिग्री तो ये point आपको ध्यान में रखना है क्या अगर H2 PD in presence of barium sulfate हो गया तो फिर aldehyde पे reaction रुक जाएगी otherwise alcohol पे रुकेगी और B2 H6 acid halide का कुछ नहीं कर पाता है now next अगर cyanide होगा तो reaction कैसे होगी तो देखो cyanide पे ये 5 reducing isn't used के गए SNCl2 in presence of HCl and बाद में फिर उसको acidified क्या गया और फिर dival H in presence of water या फिर H2 in presence of nickel platinum और platinum sodium in presence of HG that means amalgam और ethyl alcohol और lithium aluminum heart diet ये 5 reducing isn't used के गए तो ध्यान से देखो अगर आपने cyanide पे either 1 या 2 या 2 ये दोनों तो आपको क्या करना है first case में आपको स्रिफ एक pi bond break करना है एक pi bond break करना है और इसको H और इसको H समय में वही कर रहा हूँ तो क्या मिलेगा ध्यान से देखो CH3 CH double bond NH ये आपको क्या मिल गया I mean उसके बाद जो ये H3O plus लिया गया that means hydrolysis और hydrolysis का concept क्या बता है था carbon nitrogen के बीच electron negativity difference है bond को break कर दो इसको OH दो इसको H दो एक bond भी रेकिया तो दूसरा bond भी रेकिया तो इसको OH और इसको H तो आपको ध्यान से देखो आपको इससे क्या मिल गया NH3 by product right NH3 ammonia मिल गया और इसका क्या होँ आप वो ध्यान से देखो तो CH3 CH पे 2 OH है आपको बता रखाओ carbon पे जब भी एक से ज़्यादा OH हो एक ही कर्म पे तो एक पुड़ा OH और एक हेच water के form में बाहर कर दो तो आपको यहाँ से product क्या मिलने बाल है CH3 seed or bond OH that means यह method of preparation of aldehyde भी हो गया very very important अगर inite के reaction SNCL2 in presence of HCL and H plus acidic medium में करा रहो तो aldehyde मिलेगा या dival H ले रहे हैं तो भी आपको aldehyde पे reaction को रोकनी है dival H के बारे में एक important point है कि यह double bond को effect नहीं करता है तो इसलिए अगर आपने यह वाले में dival H लिया इसलिए तू लिखा मैंने सबका numbering कर दिया dival H लिया तो इसको कोई effect नहीं होगा और cyanide अभी आप देखना aldehyde में गया हुआ है तो क्या हो जाएगा CH3 CH double bond CH और यहाँ पे क्या जाएगा C double bond OH that means double H double bond को effect नहीं करता है तो यह point important है बाकी cases में अगर आप ध्यान से देखो 3, 4, 5 तो यहाँ मैंने लिया 3, 4, 5 अगर cyanide है करना और HH देना मतलब दोनों ही pi bond को break कर देना है तो आपको क्या मिलेगा CH3, CH2 ध्यान से देखो और इस कारवन पे फिर से CH2 और उदर NH2 मतलब 1 degree amines मिल जाएगा आपको तो very important अगर cyanide की reaction H2 in presence of nickel platinum platinum या sodium amalgam और alcohol की presence में या फिर lithium aluminium बट डाइवल है या SNCLE ये लोग है तो आपको aldehyde इसमें partial reduction हुआ फिर hydrolysis हुआ हम कह सकते हैं कि ये वाले दोनों में आपका क्या हुआ हुआ है partial reduction और फिर hydrolysis क्या आपने तो आपको aldehyde मिला जबकि इसमें एक तरह से complete reduction हो रहा है नाउ नेक्स्ट नाइट्रो ग्रूप पे कौन-कौन से reducing agent यूज किये गए है तो H2 in presence of again platinum, nickelia, palladium SN in presence of HCR यहाँ पे देख सकते हैं SN zero oxidation state में FE zero oxidation state में in presence of acidic medium और B2 H6 तो B2 H6 नाइट्रो ग्रूप को नहीं करता है ये एक information है जो important part है ध्यान रखना है नाइट्रो ग्रूप को B2 H6 reduce नहीं करेगा बाकी ये तीनों आपके करेंगे और आपको क्या मिनने वाला है NO2 से NH2 तो यहाँ पे ध्यान से देखो मैंने nitro benzen लिया 123 मतलब इन में से आप कोई भी use कर सकतो तो आपको product क्या मिलेगा कुछ नहीं करना है ध्यान से देखो ये जो दोनो oxygen आपको दिख रहे है ये इसकी जगा क्या कर देना है दो hydrogen कर देना है तो N और दो hydrogen that means आपको aniline मिल जाएगा similarly अगर यहाँ पे देख सकतो ये NO2 है 123 में से कोई भी use करोगे तो क्या मिल जाएगा CH3, CH2, NH2 यहाँ पे भी आपको 1 degree amine मिलने वाला है तो कहने का simple सा मतलब है कि nitro group को अगर reduce करना है तो H2 in presence of platinum ये SN HCL ये FV HCL आप ये ये जाएगे और इसमें एक important point है अमाइड पे एक reaction कराए गई है RCO-NH2 अमाइड group पे भी reducing agent यूज कियागा ये ला lithium almonium iodide और इस case में आपको करना क्या है तो ये वाले bond को दोनों जो sigma और pi C double bond हो उसको gap करना है NH2 वाले को gap नहीं करना है इसको gap करना है हेच हेच आपको दे देना है हेच हेच दे देना है तो आप दियान से देखो क्या मिल गया है CH3 CH2 CH2 NH2 तो again यहाँ पे आपको 1 degree amine मिनने वाला है तो ये important point है अगर amide की reaction लाज से कराओगे तो 1 degree amine मिलेगा C double bond हो को gap करके hydrogen 2 hydrogen लिया आना है now next alkene पे भी reaction कराएगी है C double bond C alkene पे तो alkene के लिए use क्या गया है हेच 2 in presence of again nickel palladium या palladium राइट जैसे यहां पे लिए हेच 2 PT तो आपको करना क्या है कि इसके दोनों hydrogen को same side से attach करना है एक ही direction से attach होगा same side से राइट तो आपको क्या मिलने वाला आपको मालूमी है यह C यह H, यह CH 3 इधर से भी H इस पर आगया वो πाइवान को break कर दिया हमने बाकी जो चीज जैसे है वैसे तो actually मैं कहने का अंतरब यह है कि यह एक sin addition है और sin addition होने के वज़र से अगर यह chiral कारण बनता तो फिर आपको diastomer बनाना है या फिर mesomer बनाना है या फिर कौन सा product मिलेगा इसके बारे में भी मैं trick दे रखाऊ तो यहाँ पर यह point है कि sin addition करना है और आपको product क्या मिल जागा alkene तो this is one of the method of preparation of alkene via alkene और जो addition होगा वो same sides होगा sin addition इसको बोलेंगे now last अगर alkene होगा तो alkene पे that means C triple bond C पे H2PDC यूज किया गया sodium in liquid ammonia और H2PD ये यूज कर सकते हैं ये अगर यूज करोगे तो sin addition होगा अगर ये यूज करेंगे तो anti addition होगा और ये यूज करेंगे तो complete reduction होगा इन दोनों में क्या होने वाला है partial that means reaction आपके alkene पे रुख जागी तो again explanation में बता रहा हूँ देखो यहाँ पे आपने लिया triple bond H2PDC C मतलब carbon के dust right या charcoal भी बोल सकतो powder form है इससे again क्या हो गया कि palladinum की reactivity को कम कर दिया तो आपको शरिफ एक pi bond break करना है और इसको H और इसको H और दोनों को same side से देना है क्योंकि यह scene edition है तो आप कैसे product बनाएंगे C double bond C दोनों H same side से होना चाहिए तो यह same side से दिखा और दोनों CH3H से मतलब आपको cis alkin मिलेगा वहीं पर अगर trans चाहिए तो आपको क्या यूज करना परेगा sodium in liquid ammonia same procedure है break करकर करके एक hydrogen इधर से और एक hydrogen इधर से अब positive side से इसलिए इस case में आपको जो मिनने वाला है वो trans alkin मिनने वाला है ध्यान दे ट्रांस मिनने वाला है तो cis चाहिए तो H2 PDC यूज करना है trans चाहिए तो sodium in liquid ammonia अच्छा ध्यान तो यहां पर point क्या है point यह है कि reaction को alkene पर रोक दिया हमने that means triple bond double bond में सिर्फ convert होगा reaction यहीं पर रुख जाएगे इसलिए यह तोनो example है कि इसका partial reduction का but अगर किसी ने सिर्फ यह carbon 4 को नहीं लिया तो सिर्फ H2 PD लिया तो reaction फिर आपका alkene पर नहीं रुखेगी तो पहले क्या होगा CH3 CH double bond CH CH3 यह बना alkene और फिर further reaction आगे convert हो जाएगी alkene में तो आपको end product क्या मिनने वाला है alkene यह point ज्यान में रखना है तो ऐसा क्यों होगा क्योंकि यह carbon charcoal form में डानने से platinum का जो भी active surface था वो cover हो गया इसलिए इसकी reactivity कम हो गई तो reaction आप alkene पर रोक सकतो otherwise reaction alkene पर नहीं रुखेगी direct alkene पर रुखेगी तो I hope यह पूरा मैंने जितना भी reduction reaction था सब को एक जगा पर cover क्या है आप भी इस video lecture को properly अच्छे से देख करकर के एक अच्छा सा note बना लो इसके बाहर कुछ नहीं है क्योंकि यह जितने भी मैंने reaction दिया है यह सब mains या नीट में पूछे गए हैं और पूछे ही जा रहे हैं आपको यह बिल्कुल अच्छार की तरह काम करेगा अच्छे से कर लिए तो आपको दो step आगे